दोस्तों 10 दिन पहले Zerodha ने लॉन्च करा था TradingView का अपना नया वर्जन 2.0, लेकिन उस समय ये वेब पर अवेलेबल था, ऐप पे नहीं था। अब ये ऐप और वेब दोनों के अंदर अवेलेबल हो गया है। क्या नया आपको मिलने वाला है, क्या नए indicators आपको मिलने वाले हैं, क्या नए फीचर्स आपको मिलने वाले हैं जो आपकी ट्रेडिंग को आसान कर सकते हैं और बेहतर बना सकते हैं, तो आज की वीडियो में दोस्तों जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं दोस्तों। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. पीछे आप देख रहे हैं ट्रेडिंग क्वेश्चन आंसर, और इसमें देखिए एक क्वेश्चन है, we are delight to announce a major trading view update, जिसमें 2.0 करके आपको दिखेगा, साथ में बीटा वर्जन है ये, और इसमें क्या क्या आपको नया मिलने वाला है वो जरा समझते हैं। सबसे पहले देखिए आपको इसको एक्टिवेट कैसे करना है, तो आप सेटिंग्स में जाएंगे। सेटिंग्स में देखिए जो आपको चार्ट टाइप इसमें आपको मिलेंगे तीन, chart IQ, trading view version 1 and trading view version 2, जिसके आगे बीटा भी लिखा हुआ है। तो आप इसको एक्टिवेट कर सकते हैं, चाहे आप काइट वेब यूज कर रहे हो, चाहे आप मोबाइल ऐप यूज कर रहे हैं, दोनों के अंदर ही एक्टिवेट इजीली कर सकते हैं। अब इसमें नया क्या मिलने वाला है, तो सबसे पहले आपको लिस्ट ऑफ मैनी indicators दी गई है, जिसके अंदर आप ऐड कर सकते हैं अपनी ट्रेडिंग के अंदर, मतलब platform पे ऐड कर सकते हैं, जिसमें देखिए एक्सीलेटर है, एवरेज प्राइस है, चेक इन ऑसिलेटर है, कॉरिलेशन लॉग है, गोपी मल्टीपल मूविंग एवरेज है, मल्टीपल आपको बहुत सारे इंडिकेटर यहाँ पर दिए गए हैं। सारे इंडिकेटर चार्ट में इस वीडियो में दिखाना काफी ज्यादा समय लग जाएगा, तो एक इंडिकेटर मैं लगा के दिखा देता हूँ, एक्सीलेटर ऑसिलेटर। तो ये कैसा दिखता है जरा इसके बारे में बात करेंगे। इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो भी मैं लेकर आने वाला था, एज सुन एज पॉसिबल मैं आपको प्रेजेंट करूंगा। तो यहाँ देखिए ये मैंने ऑलरेडी लगा के रखा हुआ है, कुछ फीचर्स मैं आपको इसके बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं सबसे पहले चार्ट को बड़ा कर लेता हूँ और प्रॉपर विंडो पे मैंने इसको यहाँ पर ओपन कर लिया है। और यहाँ पर देखिए indicators में मैं जाऊँगा और मैं यहाँ पर लगाऊंगा एक्सीलेटर ऑसिलेटर। ये देखिए, तो यहाँ पर देखिए ये इंडिकेटर हमें यहाँ पर क्लियरली विजिबल हो रहा है, राइट। यहाँ पर एक क्लियरली हमें दिखाई दे रहा है। तो ये जैसे कि हम हिस्टोग्राम देखते हैं ना एमएसीडी के, कुछ उसी तरीके से हमें दिखाई देता है, लेकिन इसकी कैलकुलेशंस वगैरह थोड़ी सी डिफरेंट है, इसके बारे में हम इन फ्यूचर बात करेंगे। नेक्स्ट हमें क्या मिलने वाला है जरा बात कर लेते हैं। नेक्स्ट दोस्तों हमें मिलने वाला है न्यू ड्राइंग्स। ड्राइंग्स के कुछ नए यहाँ पर फीचर्स आ गए हैं, जिसमें आप regression trend, anchored VWAP, highlighter, circle, path, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर लगा सकते हैं। मैं फिलहाल इस वीडियो में लगा के नहीं बता रहा हूँ, लेकिन आपको बता दें कि न्यू ड्राइंग्स यहाँ पर आ गए हैं। अब यहाँ पर देखिए थर्ड जो यहाँ पर मिल रहा है आपको न्यू charts टाइप, यहाँ पर charts मिल गए आपको, एक मिल गया line with marker, step line मिल गया है, इंक्लूडेड कॉलम है, और high low and हाई लो क्लोज एरिया। तो यहाँ पर दो तीन चार्ट मैं आपको लगा के दिखाता हूँ कि कैसे दिखते हैं। यहाँ पर देखिए चार्ट लगाने के लिए देखिए आपको एक कैंडल्स का सिंबल दिख रहा है। जैसे मैं यहाँ जाऊंगा तो ये सारे चार्ट टाइप्स आपके लिए आ गए हैं। तो यहाँ पर देखिए एक चार्ट टाइप है स्टेप लाइन, ये देखिए कुछ ऐसा दिखता है, कैसे वर्क करता है इसके बारे में इन फ्यूचर बात करेंगे। और लाइन विद मार्कर देखिए ये कुछ ऐसा दिखता है। और यहाँ पर एक चार्ट टाइप हमें दिखता है ये वाला ओपन लो क्लोज वाला, जिसमें तीन लाइनें हैं, बीच वाली लाइन क्लोज की है, एक हाई की है, एक लो की है, ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो इसके थ्रू भी हम बहुत अच्छे ट्रेडिंग डिसीजन ले सकते हैं, इसके बारे में इन फ्यूचर हम बात करेंगे। तो फिलहाल ये हमारे पास चार टाइप आ गए, वापस हम कैंडल्स में चले जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए और क्या हमें मिल रहा है, डिफ़ॉल्ट लेआउट फीचर। देखिए tradingview में क्या होता था कि अगर हम कोई यहाँ पर एनालिसिस कर रहे हैं, जैसे कि मान लेते हैं, तो यहाँ दोस्तों मैं एक स्टिकर लगाता हूँ, स्टिकर लगा के देखते हैं कि स्टिकर हमें दिखता है नहीं दिखता। तो यहाँ पर देखिए एक स्टिकर मैंने यहाँ पर प्लेस कर दिया, ठीक है। यहाँ पर कोई भी अगर मैं ड्राइंग कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं कोई भी एनालिसिस कर रहा हूँ, ट्रेंड लाइन लगा रहा हूँ, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लगा रहा हूँ इस पर्टिकुलर चार्ट पर, तो इस पर ध्यान रखिए वी गार्ड का चार्ट है। अब यहाँ पर देखिए मैं एक अनदर चार्ट पे चले जाता हूँ, मान लेते हैं हम चले गए रिलायंस पे, ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्री पे। तो रिलायंस इंडस्ट्री पे जैसे हम शिफ्ट होंगे तो यहाँ पर दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्री पे शिफ्ट हो गए। अब वापस अगर हम वी गार्ड पे जाते हैं तो जो ड्राइंग हमने करी थी वो आपको एज इट इज दिखाई देनी चाहिए। तो यहाँ देखिए वी गार्ड पे मैं वापस गया तो यहाँ पर देखिए स्माइली फेस यहाँ पर ऑलरेडी दिख रहा है। तो यहाँ पर अगर मैं कुछ भी लगा रहा हूँ, कोई भी ड्राइंग, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कुछ भी कर रहा हूँ, ये ऑटोमेटिक सेव कर लेगा। जैसे कि चार्ट आईक्यू में होता था कि जो चीज़ लगा ली वो एज इट इज दिख रही है, तो यहाँ भी वही होगा, जो चीज़ लगा ली एज इट इज दिखाई देगी। वापस अगर इन फ्यूचर आएंगे तो आपकी जो एनालिसिस है वो एज इट इज रहेगी। चलिए नेक्स्ट फीचर के ऊपर जाते हैं। नेक्स्ट फीचर है दोस्तों काउंटडाउन बार्स क्लोज। अब देखिए कई बार क्या होता है ना, हम मार्केट में टाइम देखते हैं कि कब ये कैंडल क्लोज होने वाला है। तो यहाँ पर देखिए आपको ये जो प्राइस दिखाई दे रहा है इसी के पास आपको दिखाई देगा काउंटडाउन। फिलहाल मार्केट क्लोज है तो नहीं दिखाई दे रहा है। अगर आपने पांच मिनट का टाइम फ्रेम लगाया हुआ है तो पांच मिनट में ये कैंडल कितनी देर में क्लोज होने वाली है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आप उसको देख करके ये अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कैंडल इतने सेकंड्स या इतने मिनट्स के अंदर क्लोज्ड होने वाली है या कितना समय इसका बचा है, अभी कैंडल बनी है, कब बनी है। तो वो थोड़ा सा आपको एक अंदाजा देता है कि मार्केट क्लोज कहाँ करने वाली है। कैंडल कई बार क्या होती है कि आपको ऊपर बनती हुई दिखाई देती है लेकिन क्लोजिंग नीचे होती है, तो वो कई बार आप प्राइस प्रेडिक्शन गलत कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्लोजिंग टाइम आएगा, क्लोजिंग के आसपास जो भी कैंडल फॉर्म्ड हो रही है तो उसके वैसे फॉर्म्ड होने की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहती है और आपको ट्रेडिंग डिसीजन लेने में काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेसी आती है। तो यहाँ पर यह मिलता है। कुछ यहाँ पर देखिए फेवरेट टूल्स की बात कर रहे हैं कि अगर आप चार्ट के ऊपर कोई आपका फेवरेट टूल है, चार्ट टाइप है, indicators है, तो आप उसको फेवरेट कर सकते हैं और वो आपको ईजिली ऊपर ही विजिबल होंगे। जैसे कि मैं इंडिकेटर्स में जाता हूँ तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ चार को यहाँ पर मार्क करा हुआ है। अब देखिए कोई नीचे कोई इंडिकेटर है जो मुझे पसंद है, फॉर एग्जाम्पल मुझे बॉलिंगर बैंड्स पसंद है, तो मैं इसको क्लिक करूंगा, यहाँ स्टार पे क्लिक कर दूंगा तो ये देखिए बॉलिंगर बैंड मुझे ऊपर ही नजर आ रहा है। ये मेरे पांच फेवरेट यहीं पर नजर आ रहे हैं। और यहाँ से नीचे भी कोई भी एक इंडिकेटर, जैसे कि इचिमोकू क्लाउड में मैं यहाँ पर करता हूँ मार्क, तो यहाँ पर देखिए फेवरेट आ गया, यहाँ पर स्टार आ गया, अब यहाँ पर मुझे ऊपर ही दिखाई दे रहा है। तो ये मेरे जो है चूज करे हुए फेवरेट इंडिकेटर्स हैं जो मैंने यहीं पर यहाँ पर सेट कर ली है। अब यहाँ पर देखिए अगर कोई टाइम फ्रेम मुझे पसंद है, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ टाइम फ्रेम पर जाता हूँ, यहाँ पर देखिए मैंने स्टार हटा लिया फोर मिनट वाले पर। अब मान लेते हैं मेरा एक फेवरेट टाइम फ्रेम है पाँच मिनट, दूसरा है पंद्रह मिनट और तीसरा है डे, डेली वाला। तो यहाँ पर देखिए तीनों आपको यहीं दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए तीनों आपको ऊपर दिखाई दे रहे हैं, पाँच मिनट, पंद्रह मिनट और डेली। तो जब भी मुझे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो वो मेरे लिए टाइम फ्रेम यहाँ पर सेट हो जाएगा। तो ये दोस्तों हमें बेनिफिट मिलता है फेवरेट टूल्स में। इसी तरीके से आप चार्ट टाइप वगैरह जिसको आप फेवरेट करना चाहते हैं फेवरेट करिए और उसको आप जब भी यूज करेंगे तो वो आपको ऊपर ही विजिबल होंगे, बार बार ढूंढने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। चलिए अगला कौन सा फीचर हमें मिल रहा है जरा बात कर लेते हैं। कॉन्टिन्यूस चार्ट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है। मैं एक काम करता हूँ, कोई एक फ्यूचर का चार्ट खोलता हूँ, जैसे कि आ, हम खोल लेते हैं गोल्ड का कोई चार्ट, ठीक है ना, गोल्ड फ्यूचर लगाते हैं कोई कॉन्ट्रैक्ट। चलिए दिसंबर का एक कॉन्ट्रैक्ट है गोल्ड का, ये हमने लगा लिया है, ठीक है। ये दिसंबर का कॉन्ट्रैक्ट है, डेली टाइम फ्रेम भी हमने लगा लिया है, ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इस चार्ट के अंदर आप देखेंगे, ठीक है, लग गया। अब इस चार्ट में देखेंगे अभी हमें स्टार्टिंग के कुछ महीनों का डाटा तो दिखाई दे रहा है, लेकिन जैसे ही मैं इस चार्ट को बैक करूंगा तो हमें कोई डाटा नहीं दिखाई दे रहा है, कुछ क्लोजिंग दिखाई दे रही है। तो ये क्या करता है कॉन्टिन्यूस चार्ट, ऊपर आपको एक सिंबल दिख रहा होगा कॉन्टिन्यूस, तो जैसे मैं इसको क्लिक करूंगा तो ये पुराना डाटा भी हमें दिखाना शुरू कर देगा। ये देखिए, ये होगा डेरिवेटिव्स के अंदर आप लगा सकते हैं, फ्यूचर चार्ट्स में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए पुराना डाटा भी मुझे दिख रहा है। अगर मैं इस चार्ट को थोड़ा और वीकली बेसिस पे लेकर जाऊंगा तो ये देखिए कितना लंबा डाटा मेरे लिए अब यहाँ पर आ गया है। तो मैं पुराना चार्ट भी एनालाइज कर सकता हूँ कि मार्केट में पुराना चार्ट क्या कह रहा है, उसके हिसाब से मैं अपने ट्रेडिंग डिसीजन ले सकता हूँ। तो ये बहुत एक्यूरेटली बहुत अच्छा काम करता है। चलिए और जाते हैं, कस्टम टाइम फ्रेम यहाँ पर आ गया है। tradingview के अंदर कस्टम टाइम फ्रेम आपको मिलने वाला है। कैसे करेंगे समझते हैं। यहाँ पर देखिए मैं टाइम फ्रेम वाले सेक्शन में जाऊंगा तो यहाँ पर अपना टाइम फ्रेम जो भी आपको चूज करना है कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ आपको कस्टम टाइम फ्रेम वाला फीचर आ गया है। तो यही देखिए मैंने यहाँ पर मिनट सेलेक्ट कर दिया। मैं चाहता हूँ कि मुझे नौ मिनट का टाइम फ्रेम चाहिए। ये देखिए नौ मिनट, और मैंने ऐड कर दिया। जैसे ही मैंने नौ मिनट लगाया तो यहाँ देखिए बीच के सेक्शन में मुझे नौ मिनट आ गया। मैं क्लिक करूँगा तो अब ये जो चार्ट है नौ मिनट के हिसाब से आपको दिखाई दे रहा है, राइट। अब यहाँ पर देखिए कोई और टाइम फ्रेम जो आप चाहे यहाँ पर लगा सकते हैं। मान लेते हैं कि मुझे चाहिए ट्वेंटी फोर का टाइम फ्रेम, ट्वेंटी फोर मिनट्स का, मैंने ऐड कर दिया। यहाँ देखिए बीच में ऐड हो गया। अब देखिए ट्वेंटी फोर मिनट का आपके लिए कस्टम टाइम फ्रेम आ गया। मिनट्स, आवर्स, डेज, आप जो चाहे यहाँ पर सिलेक्ट करिए, अपनी पसंद का टाइम फ्रेम लगा करके आप ट्रेड कर सकते हैं। चलिए अगला क्या फीचर है, कस्टम रेंज फीचर। देखिए कोई स्पेसिफिक टाइम का आपको चार्ट देखना है तो कई बार आप क्या करते हो, ऐसे पीछे जाते हो, ऐसे ऐसे करके, है ना, तब जा करके देखते हो। मोस्टली यहाँ पर ट्रेडर यही करते हैं कि वो पीछे जाते हैं, टाइम फ्रेम को बड़ा करते हैं और ऐसे बैक जाते हैं, ऐसे बैक। ऐसे बैक जाने की जरूरत नहीं है आपको। आपके पास एक फीचर है, आपको कस्टमाइज यहाँ पर दिया गया है कि कौन सा आप सेक्शन लगा करके क्लिक कर सकते हो। One month, three month, six month का डाटा आपको चाहिए। लेकिन जैसे मैं इस वाले सिंबल पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आपको फीचर मिलता है कस्टम रेंज का। तो मुझे एक स्पेसिफिक रेंज का चार्ट देखना है। अब मैं चाहता हूँ कि जो कोरोना के टाइम मार्केट गिरी थी मुझे उसका चार्ट दिखाओ। तो 2020 में मार्केट गिरी थी, मंथ था जीरो थ्री और एक तारीख मैंने यहाँ लगा लिया है और मुझे इस मंथ के एंड तक डाटा चाहिए, तो ये मैंने लगा लिया 2020, मंथ था जीरो थ्री और मैं लगा देता हूँ 30 तारीख। मुझे एक से लेकर 30 तारीख तक का चार्ट दिखाओ। जैसे ही मैंने यहाँ पर रेंज सेलेक्ट कर ली, डाटा सेलेक्ट कर लिया, गो टू पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर दोस्तों वही डाटा आ गया है जो मार्केट गिरी थी, वो आपको यहाँ पर क्लियरली दिखाई दे रहा है, राइट। तो इस तरीके से आप अपना स्पेसिफिक कस्टम रेंज लगा सकते हैं, अपना चार्ट देख सकते हैं। आपको पीछे ऐसे जाने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट अपनी रेंज सेलेक्ट करिए और चार्ट को देख सकते हैं। चलिए अगला फीचर जान लेते हैं। अगला क्या है, chart to back test feature. जैसे कि चार्ट आईक्यू के अंदर था, सेम वही चीज़ है। यहाँ पर देखिए एक सिंबल आपको दिखाई दे रहा है, कोई भी एक इंडिकेटर लगा लीजिए इसके ऊपर, जैसे कि मैंने यहाँ पर लगा लिया है बॉलिंगर बैंड्स। तो देखिए बॉलिंगर बैंड यहाँ पर लग गया है। जैसे मैंने यहाँ बॉलिंगर बैंड लगाया है, मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो मेरे लिए एक स्ट्रेटेजी डेवलप करेगा स्ट्रीक, और उस पर एक रिजल्ट बताएगा कि इस पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी पे क्या रिजल्ट है। तो मैंने I understand कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, देखिए बॉलिंगर बैंड के हिसाब से इसने एक स्ट्रेटजी डेवलप कर दी जिसके अंदर मुझे तीन हज़ार मतलब लगभग चार हज़ार का प्रॉफिट आता, बीस परसेंट के आसपास का रिटर्न आता। एक स्ट्रेटजी इसने डिजाइन कर दी ऑटोमेटिक, और यहाँ पर लिखा भी, भी है कि क्या डिजाइन करा है कि जी क्लोज क्रॉसेस बिलो जीरो, और यहाँ पर ये पूरा stop loss and target profit लगा दिया इसने। अगर उस हिसाब से मैं ट्रेड करता तो इतना पैसा बन सकता था। अगर आपको स्ट्रेटजी प्ले करनी है तो आप इसको रन बैक टेस्ट या कस्टमाइज करके लाइव कर सकते हैं स्ट्रेटेजी को, राइट। तो यहाँ पर ये वाला फीचर ऐड हो गया है, आप यहाँ पर क्लिक करके यूज़ कर सकते हैं। और कुछ इन्हेंसमेंट है, यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जिसको इन्हेंस कर दिया है। तो यहाँ देखिए बहुत सारी चीज़ें जिसको आप देख सकते हैं। तो इस ब्लॉग का जो पूरा लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, आप वहाँ पर क्लिक करके ये पूरा इन्हेंसमेंट पढ़ सकते हैं। दोस्तों एक एक चीज़ के बारे में प्रॉपरली खुल के नहीं बता सकता, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, कई घंटे की हो जाएगी, आप देखोगे भी नहीं, ना हम समझा पाएंगे ना आप समझ पाएंगे। तो इसलिए अगर आपके इंपॉर्टेंट कुछ है तो मैं ब्लॉग का लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप क्लिक करके आप प्रॉपर ब्लॉग पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। फिलहाल ये जो फीचर्स हैं ये बहुत ज़्यादा फीचर लोडेड हो गए हैं। मोबाइल ऐप में भी आप यूज़ कर सकते हैं, काइट वेब में भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास Zerodha का अकाउंट है। और Zerodha का अकाउंट अगर आपके पास नहीं है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, विदाउट एनी एक्स्ट्रा चार्जेस। कोई भी लिंक से एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगेगा, जो Zerodha आपसे पे लेता है वही Zerodha आपसे लेगा। आप उसके थ्रू अपना अकाउंट ओपन करा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया, कमेंट बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप क्लिक करिए। ऑनलाइन प्रोसीजर होते हैं, एक दिन में आपका अकाउंट खुल जाता है, एक या दो वर्किंग डेज के अंदर मैक्सिमम। तो यही था दोस्तों आज की वीडियो में, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में कमाल के कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।